Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपको english grammar के चार मॉडल्स को बहुत ही बारीकी से समझाने वाली हूँ। Can, could, would, should, ये चार मॉडल्स होते हैं ना, चाहे हम स्पोकन इंग्लिश की बात करें या english grammar की बात करें, बहुत ही ज़रूरी होती है ये चार मॉडल्स को समझना। मैं आपको सिर्फ ये चार यूजेस ही नहीं बताऊंगी, बल्कि ये चार can, could, would, should के बेसिक टू एडवांस सारे यूजेस को एक ही वीडियो में समझाने वाली हूँ और बहुत ही इजी वे में समझाने वाली हूँ, जो आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आएगी। आप पहले देख लीजिए, उसके बाद आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको समझ में आई या नहीं। मैं आपको समझाने की पूरी कोशिश करूँगी। सबसे पहले हम जो मॉडल्स की बात करने वाले हैं वो है can. Can हम किस तरह के सेंटेंसेस में यूज़ करते हैं? जब आप किसी की एबिलिटी की बात करें, पॉसिबिलिटी की बात करें, रिक्वेस्ट या परमिशन में हम can का यूज़ करते हैं। जैसे आप किसी की एबिलिटी बताते हो ना कि तुम ये कर सकते हो, तुम्हारे अंदर ये एबिलिटी है ये करने की, तुम ये कर सकते हो। या फिर पॉसिबिलिटी, संभावना बताने के लिए, किसी से रिक्वेस्ट करने के लिए कि इस्तेमाल कर सकता हूँ, या फिर किसी से परमिशन कि मैं अंदर आ सकता हूँ, इस तरह के जब आपके इस तरह के सेंटेंसेस हो तो उसमें आप can का यूज़ कर सकते हैं। इसका हिंदी मीनिंग होता है सकता या पाता। वह कर सकता था, तुम यह कर सकते हो, तुम ये कर पाए, इस तरह के सेंटेंस में आप can का यूज़ करिएगा। बट आपको ज़रूरी नहीं कि सकता और पाता ही आपके सेंटेंस में आएगा। आपको ये देखना है कि आप एबिलिटी की बात करें, किसी की एबिलिटी बता रहे हैं या पॉसिबिलिटी की बात करें, रिक्वेस्ट की बात करें, परमिशन की बात करें, तब आप can का यूज़ करें। इंग्लिश में जो भी मॉडल्स होते हैं ना, एक दूसरे से मिले जुले होते हैं, इसलिए आपको ध्यान से समझना होगा सारे मॉडल्स को बारीकी से। जैसे अगर मैंने कहा तुम पढ़ सकते हो, तुम्हारे अंदर ये एबिलिटी है पढ़ने की, तुम पढ़ सकते हो। किसी की एबिलिटी हम बता रहे हैं ना कि तुम पढ़ सकते हो, एबिलिटी है तुम्हारी, तो हम बोलेंगे you can read, you can read, तुम ये पढ़ सकते हो, तुम ये कर सकते हो, तुम्हारी एबिलिटी है ये करने की, तुम ये कर सकते हो, you can do it, you can do it, तुम ये कर सकते हो। क्या आप मेरी मदद करोगे? आप किसी से रिक्वेस्ट कर रहे हो, क्या आप मेरी मदद करोगे, can you help me. तो रिक्वेस्ट आप कर रहे हैं ना कि can you help me, क्या आप मेरी मदद कर सकते हो। और रिक्वेस्ट करने के लिए हम वुड का भी यूज़ कर सकते हैं, कुड का भी यूज़ कर सकते हैं। वो हम आगे देखने वाले हैं कि कैसी पॉसिबिलिटी रहे कि कौन सा आपको यूज़ करना है, वो मैं आपको आगे धीरे धीरे आपको सब समझ में आने लगेगा। तो हम किसी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं ना कि क्या आप मेरी मदद करोगे, can you help me, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, परमिशन मांग रहे हैं आप। तो आप अधिकतर सुने होंगे जब आप टीचर क्लास में बैठे रहते हैं और आप अंदर आने के लिए टीचर से पूछता है ना मे आई कम इन, लेकिन यहाँ तो हम can I come इन बोल रहे हैं। मे का यूज़ क्यों नहीं किए, can का यूज़ क्यों किए हैं? Can एक इनफॉर्मल है, आप इसे अपने फ्रेंड्स के साथ यूज़ कर सकते हैं। जब आप फ्रेंड से पूछते हैं ना कि क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, तो आप वहाँ पूछ सकते हैं can I come इन। और जो मे होता है वो फॉर्मल होता है, वो आप इस, जिसे रिस्पेक्ट देना चाहते हो, चाहे वो टीचर हो, पेरेंट्स हो, तब आप उसमें मे का यूज़ कर सकते हैं।
तो क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, can I come in. तो जब आपकी एबिलिटी, पॉसिबिलिटी, रिक्वेस्ट या परमिशन की आप बात करें तब उसमें आप कैन का यूज कर सकते हैं, पाता या सकता के सेंस में। अब है हमारा कैन बी। कैन बी का हिंदी मीनिंग होता है हो सकता है या फिर किया जा सकता है। हो सकता है मतलब इसकी पॉसिबिलिटी है ना कि कोई काम है जो हम बोल रहे हैं ये काम हो सकता है, उसकी पॉसिबिलिटी हाई है, या फिर किया जा सकता है। ये पेसी वाले सेंटेंसेस है, हम थोड़ी देर बाद इसे भी समझने वाले हैं। तो पहले हम हो सकता है वाले सेंटेंसेस को देखते हैं। जैसे वह अभी घर पर हो सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी है कि वह अभी घर पर हो सकता है। हमारी जो पॉसिबिलिटी है ना पूरी हाई नहीं है, फिर भी कुड से हाई है, ठीक है, कुड से हाई है कैन की पॉसिबिलिटी। तो वह अभी घर पर हो सकता है, he can be at home right now, वह अभी घर पर हो सकता है। वह इस वक्त घर पर कैसे हो सकता है, आप क्वेश्चन पूछ रही, वह इस वक्त घर पर कैसे हो सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी कैसे, आप हाई पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हो कि इस वक्त वो घर पर कैसे हो सकता है, how can he be at home right now. जब आप किसी से क्वेश्चन पूछ रहे हो डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स का यूज करके आप इस तरह से सेंटेंस को बना सकते हो, how can he be at home right now. Rahul घर पर हो सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी है, राहुल घर पर हो सकता है, Rahul can be at home, Rahul can be at home. पापा ऑफिस में हो सकते हैं, ऑफिस का टाइम हो रहा है, पापा ऑफिस में हो सकते हैं, इसकी पॉसिबिलिटी है। पापा can be in the office, पापा can be in the office. वह इस वक्त जिम में नहीं हो सकता है, मेरी पॉसिबिलिटी हाई है कि वह इस वक्त जिम में नहीं हो सकता है। Can he not be at gym right now. या फिर आप इस तरह से ये जो कैन और नॉट का यूज आप अलग अलग किए ना, जब इसका कॉन्ट्रैक्शन आप कीजिएगा तो आप कांट का यूज पहले कर सकते हैं, उसके बाद ही बोलिएगा can't he be at gym right now. तो आप इस तरह से इसका कॉन्ट्रैक्शन कीजिएगा तो ये साथ में हो सकता है। लेकिन आप यहाँ पर जब स्टार्टिंग में कैन और नॉट का यूज करें तो अलग अलग नहीं कर सकते, कैन नॉट ही नहीं बोल सकते, आप कॉन्ट्रैक्शन में ही बोलिएगा can't he be at gym right now. ठीक है, तो आप इस तरह से क्वेश्चन किसी से भी आराम से पूछ सकते हैं। जब आपके सेंटेंस में हो सकता है, पॉसिबिलिटी है आपकी कि वो यहाँ पर हो सकता है, तब उसमें कैन बी का यूज करेंगे। अब किया जा सकता है, इसका हम कैसे निकालें वो भी देखते हैं। जब आपके सेंटेंस में किया जा सकता है, ये तो हमको समझ में ही आ रहा है कि ये पेसिव वाले सेंटेंस है कि किया जा सकता है, इसमें वर्ब का थर्ड फॉर्म लगेगा। आपको कल दिल्ली भेजा जा सकता है, किसके द्वारा भेजा जा रहा है ये हम नहीं बोल रहे, हम क्या बोल रहे, आपको कल दिल्ली भेजा जा सकता है। You can be sent to Delhi tomorrow, you can be sent to Delhi tomorrow, तो आपको कल दिल्ली भेजा जा सकता है।
इस टारगेट को हासिल किया जा सकता है, this target can be achieved. This target can be achieved. Can be के बाद हम लोगों ने डायरेक्ट वर्ब का थर्ड फॉर्म का यूज़ किया है, क्योंकि हम तो अच्छी तरह से जानते हैं कि जब भी हम पैसिव वाले सेंटेंसेस को बनाते हैं तो उसमें वर्ब का थर्ड फॉर्म लगता है। यह किया जा सकता है, इट कैन बी डन। ये किया जा सकता है, इट कैन बी डन। या फिर आप इस तरह से बोल रहे हैं कि यह, ये राम के द्वारा किया जा सकता है, it can be done by Ram. आप सब्जेक्ट का जिक्र बाय करके लास्ट में कर सकते हैं। आपको किसी भी शहर भेजा जा सकता है, you can be sent to any city. You can be sent to any city. हमें इस बारे में बताया जा सकता है, we can be told about this. We can be told about this. तो आप इस तरह से जब आपके सेंटेंस में हो सकता है कोई चीज़, इसकी पॉसिबिलिटी है कि वह बिजी हो सकता है, या फिर आपके पैसिव वाले सेंटेंस की आपको कल दिल्ली भेजा जा सकता है, आपको मुंबई भेजा जा सकता है, तो इस तरह के सेंटेंस में आप कैन बी का यूज़ कीजिएगा। अगर आप हो सकता है कि सेंस में आप कैन बी का यूज़ करें तो उसमें वर्ब नहीं होता है, क्योंकि उसमें कोई काम नहीं होता है। जैसे कि हम लोगों ने बोला वह घर पर हो सकता है, इसकी काम तो नहीं हो रही है, काम नहीं हो रहा है, क्योंकि हम लोगों ने सिर्फ इतना बोला कि वह घर पर हो सकता है, तो जब काम नहीं हो रहा तो उसमें वर्ब का तो यूज़ नहीं होगा। लेकिन पैसिव वाले सेंटेंस में तो काम हो रहा है कि उसे दिल्ली भेजा जा सकता है, भेजने का काम हो रहा है, इसलिए इसमें वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करता है। तो आपको हर चीज़ बारीकी से समझने की ज़रूरत है, आप एक बार समझ जाते हो तो आप आसानी से बना सकते हो। चलिए अब अब है हमारा कैन हैव। कैन हैव का मतलब होता है पास हो सकता है, कोई चीज पास हो सकता है। आपके पास कार हो सकती है, आपके पास बाइक हो सकती है, ये इसकी पॉसिबिलिटी कुड से हाई है। कुड से जब आपको हाई पॉसिबिलिटी की बात करनी हो कि उसके पास कार हो सकता है, मान लो 80%, 80 से 90% इसकी पॉसिबिलिटी है, तो कुड की 70% की पॉसिबिलिटी होगी। तो ये सारी जो पॉसिबिलिटी है, संभावना जो शो करना है ना, वो आपके सेंटेंस बोलने पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह से बोल रहे हैं, आप हाई पॉसिबिलिटी की बात करें या फिर लो पॉसिबिलिटी की बात करें, वो सब आपके सेंटेंस पे डिपेंड करता है। तो हम यहाँ बोल रहे हैं कि मेरे पास कार हो सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी है, तो हम बोलेंगे I can have car, I can have a car, मेरे पास कार हो सकती है। मेरे पास एक कार नहीं हो सकता है, नेगेटिव सेंटेंस, मेरे पास कार नहीं हो सकता है, मैंने तो खरीदा ही नहीं, तो मेरे पास कार कैसे हो सकती है, तो मेरे पास कार नहीं हो सकती है, I can't have a car, I can't have a car. क्या मेरे पास एक कार हो सकता है, can I have a car, can I have a car. उसके पास एक मोबाइल हो सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी है, वो हमेशा फोन चलाता रहता है, उसके पास फोन हो सकता है, he can have a mobile, he can have a mobile. उसके पास अगले साल एक लैपटॉप हो सकता है, अगले साल एक लैपटॉप हो सकता है। वो पैसे जमा कर रही है, लैपटॉप खरीदने के लिए, तो उस अगले साल उसके पास लैपटॉप हो सकता है। He can have a laptop next year, he can have a laptop next year. चिंता मत करिए, जल्द ही आपके पास एक अच्छी जॉब हो सकती है। Don't worry, you can have a good job soon. तो जब आपके जब आपके सेंटेंस में पास हो सकता है, प्रेजेंट में, प्रेजेंट में हैम बोल रहे हैं ना कि प्रेजेंट, प्रेजेंट में जब आपके पास कुछ हो सकता है तो उसमें can have का यूज करेंगे। तो प्रेजेंट में आपके पास कुछ हो सकता है, can have का यूज करेंगे। कोई वर्ब नहीं है क्योंकि इसमें कोई काम नहीं हो रहा है। अब है हमारा can have had. Can have had का मतलब होता है पास हो सकता था। जब हम can have बोल रहे हैं ना तो इस पास हो सकता है प्रेजेंट में। जब मैंने मॉडल्स वाली वीडियो अपलोड की थी तो आप लोगों ने काफ़ी बार कमेंट किया था कि मैम कैन और कुड में कंपैरिजन बताइए, तो मैं आपको कंपैरिजन बताती हूँ। सबसे पहला कंपैरिजन, अगर हम प्रेजेंट की बात करें उसमें कैन का यूज़ करेंगे, जैसे कि आप ये कर सकते हैं, हम किसी की एबिलिटी बता रहे हैं कि ये आप कर सकते हैं प्रेजेंट में, तो उसमें कैन की यूज़ करेंगे। लेकिन अगर हम पास्ट में बोल रहे हैं कि आप ये कर सकते थे, पास्ट में आप ये कर सकते थे, तो उसमें कुड का यूज़ करेंगे। पहला कंपैरिजन। लेकिन बहुत बार ऐसा आता है कि आप कर सकते हैं के सेंस में कुड का यूज़ कर देते हैं, तो भी आपका सेंटेंस राइट होता है। कैसे? प्रेजेंट में देखिए कि हमें कैन का यूज़ करना, पास्ट में कुड का यूज़ करना है, तो हम कभी प्रेजेंट में कुड का यूज़ कैसे कर देते हैं, तो वो डिपेंड करता है आपके सेंटेंस में कि आप सेंटेंस किस तरह से बोल रहे हैं। अगर किसी की एबिलिटी आपको हाई पर दिखानी हो ना कि हाँ तुम ये कर सकते हो, हाई पॉसिबिलिटी है, तो उसमें कैन का यूज़ कीजिएगा। लेकिन अगर कैन से थोड़ी सी कम पॉसिबिलिटी है, थोड़ी सी, मैं पूरी कम पॉसिबिलिटी नहीं बोल रही हूँ, थोड़ी सी कैन से थोड़ी सी अगर कम पॉसिबिलिटी हो कि तुम ये कर सकते हो, तो उसमें आपको कुड का यूज़ करना है। बस इतना आपको समझना है। उसके बाद आप आसानी से कोई सा भी सेंटेंस बना सकते हैं कैन और कुड का यूज़ करके। बाकी कैन और कुड देखने में बिल्कुल एक जैसे, बिल्कुल भाई भाई है। ये डिपेंड करता है आपके सेंटेंस पे कि आप सेंटेंस किस ढंग से बोल रहे हो। तो यहाँ पे अभी हम बात करें can have had. Can have had का मतलब होता है पास हो सकता था, पास्ट में आपके पास एक कार हो सकता था, पास्ट में आपके पास एक किताब हो सकती थी, तो इस तरह के सेंटेंस बोल सकते हैं। जैसे मेरे पास एक कार हो सकता था, पास्ट में मेरे पास एक कार हो सकता था, I can have had a car, I can have had a car. मेरे पास एक कार नहीं हो सकता है, नेगेटिव सेंटेंस। मेरे पास एक कार नहीं हो सकता था, I can't have had a car, I can't have had a car. Can I have had a car? उसके पास अगले साल एक लैपटॉप हो सकता था, he can have had a laptop next year.
था पास्ट में, पास्ट की बात करें, प्रेजेंट की बात नहीं करें। प्रेजेंट की बात करेंगे तो हम can have की यूज करेंगे, लेकिन अभी पास्ट की बात करें इसलिए can have had का यूज कर रहे हैं। आपके पास एक मोबाइल हो सकता था, he can have had a mobile. तो जब आपको पास हो सकता था, पास्ट में आपको बोलनी हो तो उसमें can have had का यूज करेंगे। इसमें भी कोई काम नहीं हो रहा है इसलिए वर्ब का जिक्र नहीं करेंगे हम। अब हमारा है can have to और can have had to, दोनों का थोड़ा मोड़ा चेंज है। क्या एक प्रेजेंट के लिए यूज होता है और एक पास्ट के लिए यूज होता है। जैसे कि can have to का मतलब होता है करना पड़ सकता है, मुझे कर, मैं करना नहीं चाहती हूँ लेकिन मुझे मजबूरी में ये काम करना पड़ सकता है प्रेजेंट में, तो can have to का यूज करेंगे। जब हमें पास्ट में कोई काम मजबूरी में करना पड़ सकता था तो हम उसमें can have had to का यूज करेंगे। जैसे आपको वहां जाना पड़ सकता है, है प्रेजेंट की बात करें, आपको वहां जाना पड़ सकता है, you can have to go there. मान लो आपके पापा बोल रहे हैं कि आपके भाई अगर दिल्ली नहीं गए तो आपको जाना पड़ सकता है। आप दिल्ली जाना नहीं चाहते लेकिन आपके भाई नहीं जा रहे, इसीलिए आपके पापा बोले कि आपको जाना पड़ सकता है, you can have to go there, you can have to go there. आपको पैसे देने पड़ सकते हैं, मेरे पास पैसे अगर नहीं होंगे या फिर सामान जो मैं खरीदने गया हूँ पैसे कम पड़ जाएंगे तो आपको पैसे देने पड़ सकते हैं, you can have to pay, you can have to pay. तुम्हें डाकघर जाना पड़ सकता है, you can have to go to post office, you can have to go to the post office. आपको बिल भरना पड़ सकता था, you can have had to pay. अब यहाँ पर पड़ सकता था, पास्ट की बात कर रहे हैं, इसीलिए हम यहाँ पर can have had to का यूज कर रहे हैं, you can have had to pay. आपको वहां जाना पड़ सकता था, you can have had to go there, you can have had to go there. उसे डाकघर जाना पड़ सकता था, he can have had to go to the post office, he can have had to go to the post office. तो जब आपको प्रेजेंट में कोई काम करना पड़ सकता है तो वहाँ आपको can have to का यूज़ करना प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ, और जब आपको पास्ट में करना पड़ सकता था तो उसमें can have had to का यूज़ करेंगे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ। बस आपको यही ध्यान रखनी है, प्रेजेंट के लिए can have to, past के लिए can have had to, बस बात खत्म। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म तो दोनों में लगता है, बस इतना समझ लिए, हो गया, सीख लिया हम लोग कैन के यूजेस। तो इसी के साथ हम लोगों ने कैन के बेसिक टू एडवांस सारे यूजेस को कवर कर लिया। I hope आपको समझ में भी आया होगा। अब आगे हम देखते हैं कि अब आगे कौन सा मॉडल सीखने की बारी आती है। अब आ गया कैन का भाई कुड। दोनों का सेंस मैंने बोला था, दोनों का सेंस ना एक ही जैसा आता है। जैसे यहाँ पर देखिए सका या पाया, उस कैन में भी हम सकता और पाता के सेंस में कैन का यूज करते हैं और इसमें भी सका और पाया के सेंस में हम कुड का यूज करते हैं। लेकिन डिपेंड तो हमारे सेंटेंस पे करता है कि हम किस तरह के सेंटेंस बोल रहे हैं, हाई पॉसिबिलिटी की बात करें या लो पॉसिबिलिटी की बात करें, उसी के हिसाब से हम कैन और कुड का यूज करेंगे। तो कुड का तीन मीनिंग निकलता है, सकता था, पास्ट में कोई काम कर सकता था, सका, पाया, ये वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ हमेशा यूज होता है। जैसे वह वहाँ जा सकती थी, यहाँ भी आप एबिलिटी की बात करें लेकिन कैन से कम है, ये आपको ध्यान रखनी है, कैन से कम एबिलिटी है। मैं एबिलिटी की बात कर रही हूँ, क्षमता की बात कर रही हूँ। वह वहाँ जा सकती थी, she could go there, she could go there. वह अच्छे से गाना गा सकता था, उसकी एबिलिटी थी अच्छे से गाना गाने के लिए, लेकिन वो गाना नहीं गा पाया। वह अच्छे से गाना गा सकता था पास्ट में, he could sing a song very well, he could sing a song very well. आप इंग्लिश बोल सकते थे, आपके अंदर ये एबिलिटी थी कि आप इंग्लिश बोल सकते थे, you could speak English, you could speak English. वह कार बना सकता था, he could make a car, he could make a car. Rahul IAS बन सकता था, Rahul could become an IAS, Rahul could become an IAS. तो जब आपके सेंटेंस में सकता था या फिर सका पाया आ जाएगा तो उसमें आपको कुड का यूज करना है वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ। और कैन और कुड का डिफरेंस आपको याद रखनी है, तभी आप यूज कर पाइएगा। ठीक है, अब आगे देखते हैं। अब है हमारा कुड हैव। कुड हैव, जो अभी आप कुड का यूज देखें ना, सकता था, कुड हैव में भी तो सकता था आ रहा है, तो कैसे पहचाने कि किसमें क्या यूज करना है, तो कैसे पहचानना है वो मैं आपको बताती हूँ। इसमें वर्ब का थर्ड फॉर्म लगता है। इंग्लिश वाले सेंटेंस को देखकर तो आप आसानी से बता सकते हो कि उसमें कुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा है, तो वो सकता था आएगा। जैसे वह तुम्हारी मदद कर सकता था, उसकी एबिलिटी थी मदद करने की, लेकिन पास्ट में कोई रीजन की वजह से वो तुम्हारी मदद नहीं कर पाया। पास्ट की बात करें, पास्ट में वो उसकी कोई मजबूरी थी जिसकी वजह से वो आपकी मदद नहीं कर पाया, तो उसमें हम कुड हैव का यूज करेंगे। He could have helped you. वह इंग्लिश बोल सकता था, he could have spoken English. उसके अंदर इंग्लिश बोलने की एबिलिटी थी लेकिन पास्ट में वो नहीं बोल पाया कोई रीजन की वजह से। He could have spoken English. वह जा सकता था, he could have gone, he could have gone. वह मुझे आमंत्रित कर सकता था, he could have invited you. वह तुम्हें आमंत्रित कर सकता था, he could have invited you. तुम मेरा इंतजार कर सकते थे लेकिन कोई रीजन होगा जिसकी वजह से तुम मेरा इंतजार नहीं कर पाए। You could have waited for me, you could have waited for me. वह वहां जा सकते थे, you could have gone there, you could have gone there. मुझे बुला सकती थी, she could have called me. तो जब आपके सेंटेंस में सकता था आएगा, और जब आप पास्ट में कोई काम कर सकते थे लेकिन कोई रीज़न की वजह से आप नहीं कर पाए, तो उसके लिए आपको कुड हैव का यूज़ करना है प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ। तो ये भी आपके डिपेंड करता है सेंटेंस पे कि आप किस ढंग से सेंटेंस बोल रहे हैं। आप ऐसा बोल रहे हैं कि पास्ट में वो कर सकता था लेकिन कोई रीज़न की वजह से नहीं कर पाया, तो उसमें आपको कुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करना है। क्लियर? आगे देखते हैं। अब है हमारा कुड बी। कुड बी का सेंस निकलता है किया जा सकता था पास्ट में या किया जा सकता है प्रेजेंट में, दोनों टाइप में हम कुड बी का यूज कर सकते हैं वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ। क्यों? क्योंकि ये पैसिव वाले सेंटेंस है। जैसे English बोली जा सकती थी किसके द्वारा? राम, रोहन, रिया, गीता, किसके द्वारा इंग्लिश बोली जा सकती थी ये नहीं बताया। क्या हम लोगों ने बताया? इंग्लिश बोली जा सकती थी, इंग्लिश कुड बी स्पोकन। वह आसानी से किया जा सकता था, it could be easily done, it could be easily done. पत्र लिखा जा सकता था राम के द्वारा, letter could be written by Ram. उसे आमंत्रित किया जा सकता था, he could be invited, he could be invited. मुझे घर भेजा जा सकता था अगर मैं परफॉर्म ना करूँ तो। मुझे घर भेजा जा सकता है अगर मैं परफॉर्म ना करूँ तो। प्रेजेंट की बात करें, I could be sent back home if I don't perform. आपको बुलाया जा सकता था, you could, you could be called. तो जब आपको सेंटेंस में किया जा सकता था या किया जा सकता है, पैसिव वाले सेंटेंसेस हो, तो उसमें आप कुड बी का यूज करेंगे वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ। क्लियर? अब है could have had. Could have had का मतलब होता है पास हो सकता था। Can have had का मतलब भी पास हो सकता था ही था, लेकिन could have had का मतलब भी पास हो सकता है। मतलब दोनों का हिंदी मीनिंग एक है, लेकिन डिपेंड करता है कि आपके सेंटेंस पे कि आप हाई पॉसिबिलिटी की बात करें या लो पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हैं। उसके पास एक अच्छा घर हो सकता था अगर उसके पास अच्छी जॉब होती। He could have had a good house if he had a good job. उसके पास ज़्यादा हो सकता था लेकिन उसने कभी परवाह ही नहीं की। She could have had more but she never cared. She have had more but she never cared. उसके पास इतनी अच्छी अवसर नहीं होती अगर मैंने उसे सपोर्ट नहीं किया होता तो। We couldn't have had such a great opportunity if I had not supported him. तो जब आपके सेंटेंस में पास हो सकता था, पास्ट में आपके पास कोई कुछ हो सकता था, तो उसमें आपको could have का यूज़ करना है। अगर पॉसिबिलिटी can से कम रही तो, अगर, अगर आपकी सेंटेंस की पॉसिबिलिटी ज़्यादा रही तो आप यहाँ पर can have had का यूज़ करते हैं। ठीक है। अब है could have to. Could have to का मतलब होता है करना पड़ सकता है या फिर करना पड़ सकता था। जैसे आपको स्कूल जाना पड़ सकता है, आप अगर जाना नहीं भी चाहते हो तो हो सकता है कि आपको जाना पड़ सकता है। You could have to go to school today. You could have to go to school today. आपको कल स्कूल जाना पड़ सकता था। You could have to go to school yesterday. आपको यहाँ दोबारा आना पड़ सकता है जब कभी भी वह आपको कॉल करे तो। You could have to come here again whenever he calls you. मुझे वहाँ जाना पड़ सकता है। I could have to go there. I could have to go there. मुझे यहाँ आना पड़ सकता है। I could have to come here. तो जब आपके सेंटेंस में कोई काम करना पड़ सकता है या फिर कोई काम करना पड़ सकता था तो could have to का यूज़ करना है। और यहाँ पर आप can have to का यूज़ कब करेंगे? जब आपके सेंटेंस में पॉसिबिलिटी हाई रहेगी तब। हिंदी मीनिंग हालांकि सेम रहेंगी। ठीक है। अब है could have had to.
Could have had to का मतलब होता है करना पड़ सकता था पास्ट में। इससे पहले हम लोगों ने could have का मतलब ही करना पड़ सकता था, लेकिन वो प्रेजेंट के लिए भी आप यूज कर सकते हैं, पास्ट के लिए भी यूज कर सकते हैं, प्लस पास्ट के लिए आप could have had to का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आप could have to का भी यूज कर ले, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सेंटेंस बिल्कुल सेम रहेंगे। तो यहाँ पे हम बात करें, आपको कल स्कूल जाना पड़ सकता था पास्ट में, इसमें could have had to में सिर्फ पास्ट वाले सेंटेंसेस आएंगे, प्रेजेंट वाले सेंटेंसेस नहीं आएंगे। आपको कल स्कूल जाना पड़ सकता था, you could have had to go to school yesterday. मुझे वहाँ जाना पड़ सकता था, I could have had to go there. मुझे खाना बनाना पड़ सकता था, अगर मेरी मम्मी घर से बाहर जाती तो मुझे खाना बनाना पड़ सकता था, I could have had to cook the food. आपको मेरे घर आना पड़ सकता था, you could have had to come to my house, you could have had to come to my house. तो जब आपको पास्ट में कोई काम करना पड़ सकता था तो हम उसमें could have to का यूज़ करेंगे। अगर आपको यहाँ पर could have to का यूज़ नहीं करना है तो आप करना पड़ सकता था के लिए आप could have had का भी यूज़ कर सकते हैं, बात एक ही रहेगी, ठीक है। तो इसी के साथ हम लोगों ने कैन और कुड के सारे यूजेस को जान लिया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब है हमारा वुड। वुड का मतलब होता है गा गे गी वाले सेंटेंसेस में। अब गा गे गी वाले सेंटेंसेस में तो हम विल का यूज करते हैं, ये तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं ना। विल जब हम फ्यूचर में कोई बात बोलता है कि वो आएगा, वो जाएगा, वो खाएगा, वो रहेगा, गा गे गी आ रहा है, तो उसमें तो हम विल का यूज़ करते थे। यहाँ वुड का यूज़ क्यों किए? क्योंकि हम किसी को ऑफर या प्रपोजल दे रहे हैं, और वुड का यूज़ गागे गी में आप रिक्वेस्ट या फिर किसी जिससे आप निवेदन करते हैं ना, रिक्वेस्ट करते हैं, उस वाले सेंस पे आप वुड का यूज़ कर सकते हैं। प्लस अपनी चाह, इच्छा बताने के लिए वांट का जो यूज़ करते हैं उसके जगह आप वुड का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे क्या आप मेरे साथ लॉन्ग ड्राइव पर जाना चाहोगे, गा गे गी आ रहा है और आप किसी को ऑफर दे रहे हैं, क्या आप मेरे साथ लॉन्ग ड्राइव पर जाना चाहेंगे। ऑफर या प्रपोजल देने के लिए आप विल का तो यूज़ नहीं कर सकते, इसलिए वुड का यूज़ करेंगे। Would you like to go on a long drive with me, would you like to go on a long drive with me. क्या आप ब्लॉगिंग के जरिए पैसा कमाना चाहते हैं, यहाँ पर चाहते होगा, चाहते हैं या फिर चाहेंगे, आप जो भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो हम बोलेंगे would you like to earn money through blogging, would you like to earn money through blogging. क्या आप कृपया शांत रहेंगे, आप किसी से रिक्वेस्ट करें, कोई बहुत ही ज़्यादा शोर मचा रहा है तो आप बोल रहे हैं कृपया आप शांत रहेंगे, तो हम बोलेंगे would you please be quiet, would you please be quiet. क्या आप इस प्रश्न को हल करने में मेरी मदद करेंगे, would you please help me solve this question. क्या आप इस प्रश्न को हल करने में मेरी मदद करेंगे।
मैं आज आपसे मिलना चाहूँगी, मैं अपना चाह इच्छा को बता रही हूँ ना कि मैं आज आपसे मिलना चाहूँगी। I would like to meet you today. आप यहाँ पर बोल सकते हैं I want to meet you today, तो भी आपका सेंटेंस राइट होगा। आप वुड लाइक को हटाकर यहाँ पर वांट का यूज़ कीजिए, बिल्कुल सेंटेंस राइट होगा। तो आप वांट की जगह वुड लाइक का भी यूज़ कर रहे हैं तो आप सेंटेंस को गलती नहीं कर रहे हैं। तो वुड का यूज़ तो हम लोगों ने देखा, ऑफर या प्रपोजल के लिए वुड का यूज़ करेंगे, रिक्वेस्ट करने के लिए वुड का यूज़ करेंगे, प्लस चाह, किसी को इच्छा बताने के लिए भी हम वहाँ वुड का यूज़ कर सकते हैं। और भी वुड के यूजेस है, वो भी हम लोग सीखते हैं। अब वुड का यूज़ हम करता या फिर करता था के सेंस में करेंगे। जैसे कि हम किसी को पास्ट हैबिट शो करते हैं ना, उसमें यूज्ड टू का यूज़ करते हैं ना, हम वहाँ वुड का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन पास्ट हैबिट को शो करने के लिए हम ज़्यादा वुड का यूज़ करते नहीं, हम यूज्ड टू का ही यूज़ करते हैं। लेकिन फिर भी कैसे हम वुड का यूज़ कर सकते हैं वो भी मैं आपको बता देती हूँ। जैसे आज मैं ऑफिस जाता पर मेरा मन नहीं कर रहा, जाता करता, ता ते ती आ रहा है ना, यहाँ पर ता ते ती आ रहा है, इसीलिए इसमें हम वुड का यूज़ करेंगे। I would go to office today but I am not feeling like. अगर मेरे पास पैसे होते तो मैं आपकी मदद करता, करता, ता ते ती आ रहा है। If I had money, अगर मेरे पास पैसे होते, I would help you, मैं आपकी मदद करता। उन दिनों मैं पाँच बजे उठा करता था, मतलब पास्ट में पास्ट हैबिट को शो कर रहा है ना कि मैं जब उन दिनों में पाँच बजे उठा करता था, those days I would wake up at five A M यहाँ कर सकते हैं आप, क्योंकि आप तो सुबह पाँच बजे उठेंगे, शाम को तो नहीं उठेंगे, तो आप यहाँ पर ए एम मेंशन कर सकते हैं, मैंने यहाँ मेंशन नहीं किया है। Those days I would wake up at five. हम बहुत मजे करते थे, पहले पास्ट हैबिट शो कर रहा है कि पहले पास्ट में हम बहुत मज़े करते थे। We would enjoy a lot, we would enjoy a lot. तो जब आप पास्ट हैबिट को शो करना चाहते हैं या फिर आपके सेंटेंस में ता ते ती आ रहा है तो उसमें आप वुड का यूज़ कर सकते हैं। और भी वुड के यूजेस है, चलिए वो भी देखते हैं। अब वुड का यूज आप गा गे गी में तो कर सकते हैं, कब, जब आप फ्यूचर इन पास्ट की बात करें, बीते कल में भविष्य की बात करें। और वुड का यूज आप पॉसिबिलिटी, संभावना शो करने के लिए भी कर सकते हैं। जैसे उसने कहा कि वह बाजार से कुछ खरीदेगी, आपकी बहन बाजार गई है और आप, आपकी मम्मी आपसे पूछ रही है कि तुम्हारी बहन कहाँ है, तो आप बता रहे हैं कि जो मेरी बहन है वो बाजार गई है और उसने कहा कि वो कुछ खरीदेगी, मतलब उसने पास्ट में कहा था ना कि फ्यूचर में वो खरीदेगी, गा गे गी आ रहा है। और हम यहाँ पास्ट, पहला सेंटेंस आपका पास्ट में होगा और दूसरा सेंटेंस अगर गा गे गी आ रहा है तो उसमें वुड का यूज आपको करना ही पड़ेगा, विल का यूज आप नहीं कर सकते। क्या मैंने कहा, अगर पहला जो आपका सेंटेंस है वो पास्ट में रहा और दूसरा सेंटेंस का अंत में गा गे गी आ रहा है तो उसमें आपको वुड का यूज करना ही पड़ेगा, क्योंकि आप फ्यूचर इन पास्ट की बात करें, बीते कल में भविष्य की बात करें तो आपको तो करना पड़ेगा। बोलेंगे she said that she would buy something from the market, she said that she would buy something from the market. मुझे पहले ही अंदाजा था कि वो यहाँ नहीं आएगा। I already had an idea that he wouldn't come here.
I already had an idea that he wouldn't come here. मुझे पहले ही अंदाज़ा था, पास्ट में ही अंदाज़ा था कि वो फ्यूचर में नहीं आएगा। जहाँ तक मैं तेरे पापा को जानता हूँ वह इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं करेंगे। As far as I know your father he wouldn't accept this proposal. As far as I know your father he wouldn't accept this proposal. मुझे लगता है आज बारिश होगी। जो पॉसिबिलिटी है ना, संभावना की बात करें, मुझे लगता है कि आज बारिश होगी। I think it would rain today. I think it would rain today. तो जब आपको फ्यूचर इन पास्ट या पॉसिबिलिटी की बात करनी है तो भी आप उसमें वुड का यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही आसान यूजेस हैं। अब वुड के बेसिक यूजेस तो जान लिए, चलिए एडवांस यूजेस को भी जानते हैं। Would be, would be का मतलब है कर रहा होता या कर रहा होगा। प्रेजेंट में, प्रेजेंट में कर रहा होता या कर रहा होगा। जैसे मैंने कहा आज वो क-, उस कंपनी में काम कर रहा होता, प्रेजेंट में। उसने पास्ट में ऐसी कोई काम कर दी जिसकी वजह से कंपनी से उसे निकाल दिया गया, तो आप प्रेजेंट में बोल रहे हैं कि आज वो उस कंपनी में काम कर रहा होता, तो हम बोलेंगे he would be working in that company today. काश मैं इंग्लिश सीख रहा होता, काश मैं इंग्लिश सीख रहा होता प्रेजेंट में। I wish I would be teaching him English. I wish I would be teaching him English. Rahul इस वक्त खेल रहा होगा। अब यहाँ बोलेंगे गा गी गिया रहा है, तो यहाँ पर वुड का यूज़ कैसे करें, कैसे करें, आप मेरी बात को ध्यान दीजिए। प्रेजेंट में फ्यूचर की बात करें, मान लीजिए आपका भाई का नाम राहुल है और राहुल क्रिकेट खेलने गया है। राहुल का फ्रेंड आके पूछ रहा है कि राहुल कहाँ है, तो आप बोल रहे कि राहुल क्रिकेट खेलने गया है और वह इस वक्त खेल रहा होगा। मतलब जिस वक्त आप बोल रहे हैं उस वक्त वह खेल रहा होगा, तब प्रेजेंट में बोल रहे हैं ना, इसीलिए इसमें वुड का यूज़ करेंगे। आप फ्यूचर में बात करते कि वह खेल रहा होगा, इसमें आप प्रेजेंट में नहीं बोल रहे, फ्यूचर की बात कर रहे हैं कि कल चार बजे वो खेल रहा होगा, तो ये फ्यूचर की बात हो गई, तो उसमें विल का यूज़ करेंगे। लेकिन हम बोल रहे इस वक्त वो खेल रहा होगा, इसीलिए उसमें वुड का यूज़ किए। Rahul would be playing right now, वह इस वक्त खेल रहा होगा। क्या वह इन दिनों ऑफिस जा रहा होगा? मुझे नहीं लगता। Would he be going to office this days? I don't think. Would he be going to office this days? I don't think. तो जब आपके सेंटेंस में कर रहा होता या फिर कर रहा होगा, प्रेजेंट की बात करें, तो उसमें आपको would be का यूज कर। अब है हमारा would have. Would have का हिंदी मीनिंग होता है चुका होता, चुका होगा। ये हम पास्ट में बात करते हैं, जैसे कि वह खाना खा चुका होगा, पास्ट में आप सोच रहे हैं ऐसी पॉसिबिलिटी है कि वह खाना खा चुका होगा या फिर खाना खा चुका होता, ऐसे वाले सेंटेंसेस के लिए आप would have का यूज़ करेंगे। जैसे अगर मैंने ड्राइवर से निवेदन ना की होती तो बस अब तक निकल चुकी होती। आपने निवेदन की पास्ट में, तभी तो बस रुकी हुई है, तो अगर मैंने निवेदन ना की होती तो बस अब तक निकल चुकी होती, चुकी होती। तो हम बोलेंगे if I had not requested the driver the bus would have left by now. The bus would have left by now. मुझसे गलती हो गई होती पास्ट में, भगवान का शुक्र है मैंने आखिर में सही फैसला लिया। I would have made a mistake, thank God I finally made the right decision. Rahul इस वक्त खेल चुका होगा, जिस वक्त आप बोल रहे हैं ना, पास्ट में बोल रहे हैं कि राहुल खेल चुका होगा। आप अभी बोल रहे कि राहुल इस वक्त खेल चुका होगा, जिस वक्त आप बोल रहे हैं ना उस वक्त वो अपना काम कंप्लीट कर चुका होगा, तो हम बोलेंगे Rahul would have played by now. Rahul would have played by now. बस अब तक निकल चुकी होगी, घर में आप हैं और अभी सोच रहे हैं कि बस अब तक निकल चुकी होगी। अब आप बाहर आके आप नहीं देख रहे कि बस है या नहीं है, आप अपने मन में अपनी सोच के हिसाब से बोल रहे हैं कि बस अब तक निकल चुकी होगी, bus would have left by now. तो द-, जब भी आपके सेंटेंस में चुका होता या फिर चुका होगा, ऐसे वाले सेंटेंसेस के लिए आप would have का यूज करेंगे। क्लियर? अब है would have had, पास होता, कोई चीज पास होता, आज मेरे पास सब होता, पर मैंने उस दिन बहुत बड़ी गलती की। I would have had all this, मेरे पास सब कुछ होता, but I made a huge mistake that day. अगर आपने मुझे मौका दिया तो आज मेरे पास कई फिल्में होती। If you had given me a chance I would have many films today. यहाँ पर फिल्म्स होगा। If you had given me a chance I would have many films today. तो जब आपके सेंटेंस में पास होता, कोई चीज़ पास होता तो बोलेंगे तो उसमें would have had का यूज़ करेंगे। Would have been का यूज हो चुका होता या फिर किसी समय में कर चुका होता, हो चुका होता मतलब कोई काम कंप्लीट हो चुका होता या फिर किसी समय से वो कर रहा होता, तो उसमें हम would have been का यूज करते। जैसे अगर उसने अच्छी पढ़ाई की होती तो आज डॉक्टर होता, होता बोल रहे हैं ना, अगर उसने अच्छी पढ़ाई की होती पास्ट में तो आज वो डॉक्टर होता। If he had studied well he would have been a doctor today. He would have been a doctor today. अगर उसने चुनाव में मेरा साथ दिया होता तो वो आज मेरे साथ होता। If he had supported me elections he would have been with me right now. वह सुबह से खेल रहा होता अगर मैं उसे नहीं डांटता, मतलब किसी समय से वह खेल रहा होता अगर मैं उसे नहीं डांटता। He would have been playing since morning if I had not scolded him. He would have been playing since morning if I had not scolded him. तो जब आपके सेंटेंस में किसी समय से कोई काम कर रहा होता या फिर चुका होता, कोई काम कंप्लीट कर चुका होता, तो उसमें हम would have been का यूज करेंगे। अब है would have to, करना पड़ता, पड़ जाता, करना पड़ता होगा। अब would have had to, करना पड़ता, पड़ जाता, करना पड़ा होगा, दोनों का सेम मीनिंग है ना, दोनों को हम सेम तरह के सेंटेंसेस में यूज कर सकते हैं, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, बस थोड़ा सा है पड़ा होगा या पड़ता होगा, बस थोड़े से ये डिफरेंस है, आपको ये ध्यान में रखने होंगे। जैसे अगर आपने मेरी मदद ना की होती तो मुझे आज ऑफिस जाना पड़ जाता, पड़ जाता, दोनों का यूज कर सकते हैं। तो हम बोलेंगे if you had not helped me, अगर आपने मेरी मदद ना की होती, I would have to go to office today, मुझे आज ऑफिस जाना पड़ जाता। या फिर हम इस would have to का यूज ना करके would have had to का यूज करेंगे, I would have had to go to office today. मतलब इस दोनों का मतलब तो एक ही है, मुझे ऑफिस जाना पड़ जाता। रिया को खाना बनाना पड़ता होगा। अब रिया बनाती है या नहीं ये नहीं पता, बस आप अपने हिसाब से बोल रहे हैं, अपनी सोच के हिसाब से बोल रहे हैं कि रिया को खाना बनाना पड़ता होगा, Riya would have been cook the food. Riya को खाना बनाना नहीं पड़ता होगा, Riya would have had to cook the food. Ram को पढ़ाना पड़ता होगा, Ram would have to teach. Ram को पढ़ाना पड़ा होगा, Ram would have had to teach. तो थोड़ा बड़ा डिफरेंस है, वो आपको ध्यान में रखनी है। बाकी आप would have to और would have had to का यूज़ आसानी से कर सकते हैं। चलिए इसी के साथ हम लोगों ने वुड के भी सारे यूजेस को जान लिया। अभी तक हम लोगों ने can, could और वुड के सारे यूजेस को जान लिया, बचा हमारा शुड, उसके बारे में भी हम जानते हैं। शुड का मतलब होता है करना चाहिए, कोई काम करना चाहिए। इसमें हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। आप किसी को एडवाइस देते हो ना, आपको ये करना चाहिए, आपको वो करना चाहिए, आपको समय पे स्कूल जाना चाहिए, तो एडवाइस देने या फिर किसी से एडवाइस लेने में आप शुड का यूज़ करते हैं। आपको यहाँ आना चाहिए, एडवाइस दे रहे हैं आप, आपको यहाँ आना चाहिए, you should come here. आपको पढ़ाई करनी चाहिए, you should study. Verb का फर्स्ट फॉर्म का ही यूज़ करना है हमें। आपको ध्यान देना चाहिए, you should pay attention, you should pay attention. आपको लिखना चाहिए, you should write, you should write. हमें वहाँ जाना चाहिए, we should go there. हमें, हम एडवाइस दे रहे हैं कि हमें वहाँ जाना चाहिए, we should go there. बच्चों को होमवर्क पूरा करना चाहिए, children should be complete their homework, children should be complete their homework. तो जब आपको सेंटेंस में किसी को एडवाइस देनी या फिर किसी से एडवाइस लेनी हो और आपके सेंटेंस में करना चाहिए आ रहा है, तो उसमें शुड का यूज़ कीजिएगा वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ। अब है हमारा should be. Should be का मतलब होता है होना चाहिए। इसमें हम ऑब्जेक्ट का यूज़ करेंगे। क्यों ऑब्जेक्ट का यूज़ करेंगे, वर्ब का यूज़ नहीं करेंगे? होना चाहिए, जैसे मैंने आपको बोला आपको टीचर होना चाहिए, आपको स्टूडेंट होना चाहिए, तो क्या स्टूडेंट होना कोई काम हो रहा है? नहीं। मैं बस इतना बोल रही हूँ ना कि सब्जेक्ट को कुछ होना चाहिए, सब्जेक्ट को स्टूडेंट होना चाहिए, तो यहाँ पे कोई काम नहीं होता है, इसलिए हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का यूज़ करते हैं। आपको समय पर यहाँ होना चाहिए, काम हो रहा है? नहीं हो रहा है। हम सिर्फ किसी को एडवाइस दे रहे हैं कि आपको समय पर यहाँ होना चाहिए, होना चाहिए। You should be here on time, you should be here on time. आपको वहाँ होना चाहिए, you should be there. आपको टीचर होना चाहिए, you should be a teacher. हमें ईमानदार होना चाहिए, we should be honest. उसे स्कूल में होना चाहिए, he should be in the school.
उसे घर पर होना चाहिए, he should be at home. उसे ऑफिस में होना चाहिए, he should be in the office. तो जब आपको सब्जेक्ट को कुछ कहीं पर होने की बात आप करेंगे ना, तो वहाँ पे आपको शुड बी का यूज़ करना है। सिंपली कोई वर्ब नहीं, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट के साथ। ये शुड बी का पहला यूज़ है। और एक शुड बी का यूज़ होता है, उसे भी हम जानते हैं। सेकेंड शुड बी का यूज़ होता है किया जाना चाहिए वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ, क्योंकि इसमें पैसिव सेंटेंसेस होते हैं। जैसे हम बोले फूल तोड़े जाने चाहिए, रूम साफ किया जाना चाहिए, बच्चों को पढ़ाया जाना चाहिए, तो ऐसे सेंटेंसेस पैसिव वाले सेंटेंस है ना, तो इसमें हम शुड बी का यूज वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ करेंगे। इस रूम को साफ किया जाना चाहिए, रूम बहुत गंदा है, मैंने बोला इस रूम को साफ किया जाना चाहिए, ये नहीं बोला नौकर द्वारा, मम्मी द्वारा, ये हम लोगों ने नहीं बोला। हम लोगों ने सिर्फ इतना बोला इस रूम को साफ किया जाना चाहिए, this room should be cleaned, this room should be cleaned, यह रूम साफ होना चाहिए। अगर आप बोल रहे हैं यह रूम साफ होना चाहिए, आपके सेंटेंस में होना चाहिए आ रहा है ना, यानी कि हम कौन से, इससे पहले जो ऑब्जेक्ट वाले हम लोगों ने स्ट्रक्चर को देखा था उसे हम फॉलो करेंगे। This room should be clean, ये जो क्लीन आप देख रहे हैं ना, ये वर्ब आप इसे मत समझिए, ये हम लोगों ने इसे ऑब्जेक्ट मान लिया, क्योंकि हम शुड बी का पहला जो यूज देखे उसमें वर्ब नहीं हो रहा है। यहाँ हम लोग सोच रहे हैं कि इसमें कोई काम नहीं हो रहा है, आपके सेंटेंस में होना चाहिए आ रहा है, यानी कि आपको ऑब्जेक्ट का यूज करना है। यह रूम साफ होना चाहिए, this room should be clean, ये हमारा ऑब्जेक्ट बन गया। अगर हम इसे पैसिव वाले सेंटेंस बनाए, ऐसे बोले इस रूम को साफ किया जाना चाहिए, किया जाना चाहिए आपके सेंटेंस में आ रहा, तो हम बोलेंगे this room should be clean, verb के थर्ड फॉर्म के साथ यूज करेंगे। खाना बनाया जाना चाहिए, फूड शुड बी कुक्ड। फूल तोड़े जाने चाहिए, फ्लावर शुड बी प्लग्ड। बच्चों को पढ़ाया जाना चाहिए, चिल्ड्रन शुड बी टॉट। तो जब भी आपको सेंटेंस में सिर्फ होना चाहिए आएगा कि सब्जेक्ट को कुछ होना चाहिए, तो उसमें आप सिंपली शुड का यूज, शुड बी का यूज़ कीजिएगा ऑब्जेक्ट के साथ। और जब आपके पैसिव वाले सेंटेंसेस होंगे किया जाना चाहिए, तो उसमें शुड बी का यूज़ वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ होगा। ये शुड बी के दोनों यूजेस को हम लोगों ने जान लिया। अब आगे बढ़ते हैं। अब है शुड हैव। शुड हैव का मतलब होता है करना चाहिए था, पास्ट में वो काम आपको करना चाहिए था, एडवाइस दे रहे हैं कि आपको वो करना चाहिए था, आपने किया नहीं, तो करना चाहिए था के लिए हम बोलेंगे वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करेंगे शुड हैव के साथ। आपको यहाँ आना चाहिए था, यहाँ पे काम हो रहा है, आने का काम हो रहा है, सब्जेक्ट को यहाँ आना चाहिए था, you should have come here, you should have come है, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है, इसे फर्स्ट फॉर्म नहीं समझिएगा क्योंकि कम का थर्ड फॉर्म भी कम होता है। आपको पढ़ाई करनी चाहिए थी, you should have studied, you should have studied. आपको लिखना चाहिए था, यू शुड हैव रिटन। उसे समझना चाहिए था, ही शुड हैव अंडरस्टूड।
रोहन को मेरी मदद करनी चाहिए थी, Rohan should have helped me. तुम्हें खाना बनाना चाहिए था, you should have cooked food. तो जब आपको सेंटेंस में करना चाहिए था, पास्ट में कोई काम करना चाहिए था जब आप बोल रहे तो शुड हैव का यूज़ आप वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ कर देंगे। और ये तो शुड हैव का पहला यूज़ था, और एक शुड हैव का यूज़ होता है, कैसे सेंटेंस में उसका यूज़ करते हैं वो भी हम देखते हैं। जब हमारे सेंटेंस में पास होना चाहिए, आपके पास कार होनी चाहिए, आपके पास एक मोबाइल होनी चाहिए, आपके पास लैपटॉप होनी चाहिए, ऐसे सेंटेंसेस बोलेंगे ना कि आपके पास वो होनी चाहिए, तब उसमें शुड हैव का यूज़ नाउन के साथ करें, क्योंकि इसमें कोई काम नहीं हो रहा। मैंने आपको बोला आपके पास ज्ञान होना चाहिए, तो ज्ञान कोई काम नहीं हुआ ना, वो नाउन के साथ, उसे हम नाउन के रूप में यूज़ करेंगे। आपके पास किताब होनी चाहिए, यू शुड हैव बुक्स, ये बुक्स जो हमारा है ये हमारा नाउन हो गया, यू शुड हैव बुक्स. आपके पास ज्ञान होना चाहिए, यू शुड हैव नॉलेज. उसके पास कलम होना चाहिए, यू शुड हैव पेन. तुम्हारे पास कार होनी चाहिए, you should have a car. Rohan के पास मोबाइल होनी चाहिए, रोहन शुड हैव मोबाइल. तो जब आपके सेंटेंस में पास होनी चाहिए जब आप बोल रहे हैं तो उसमें शुड हैव का यूज़ नाउन के साथ करेंगे, क्यों? क्योंकि इसमें कोई काम नहीं हो रहा है, इसीलिए वर्ब का यूज़ नहीं करेंगे। तो शुड हैव का दोनों यूजेस को हम लोगों ने जान लिया। अब आगे देखते हैं। अब है should have been. Should have been का मतलब होता है होना चाहिए था। इससे पहले हम लोगों ने शुड बी में देखा था ना, होना चाहिए से बोल रहे थे कि सब्जेक्ट को कुछ होना चाहिए प्रेजेंट में, तब हम शुड शुड बी का यूज ऑब्जेक्ट के साथ कर रहे थे। लेकिन जब हम पास्ट में बात करेंगे कि आपको टीचर होना चाहिए था, सब्जेक्ट को टीचर होना चाहिए था पास्ट में, तो उसमें शुड हैव बीन का यूज करेंगे ऑब्जेक्ट के साथ। आपको घर पर होना चाहिए, सिर्फ चाहिए वो रहे, ये प्रेजेंट है, देखिए इसमें था नहीं लगाया हम लोगों ने, प्रेजेंट यूज किया। आपको घर पर होना चाहिए, हम बोलेंगे you should be at home, present में बी लगाए, बिन नहीं लगाए, ठीक है। और जब हम पास्ट में बोलेंगे आपको घर पर होना चाहिए था, तो हम बोलेंगे you should have been at home. आपको एक टीचर होना चाहिए था, you should have been a teacher. उसे वहाँ होना चाहिए था, he should have been there. उसे स्कूल में होना चाहिए था, he should have been in the school. उसे घर पर होना चाहिए था, he should have been at home. तो जब आप पास्ट में होना चाहिए था, सब्जेक्ट को कुछ होना चाहिए था पास्ट में, तो उसमें शुड हैव बीन का यूज करेंगे, और प्रेजेंट में कुछ होना चाहिए था तो उसमें शुड बी का यूज करेंगे। दोनों का यूज हम ऑब्जेक्ट के साथ ही करेंगे। अब है should have had. Should have had का मतलब होता है पास होना चाहिए था। अब यहाँ पे हम लोगों ने पास भी लगा दिया और होना चाहिए था भी लगा दिया, तो इसमें शुड हैव हैड का यूज़ करेंगे। जब शुड हैव का मतलब एक हम लोगों ने देखा ना, पास होना चाहिए हम बोल रहे थे, प्रेजेंट में तो शुड हैव का यूज कर रहे थे, लेकिन यहाँ बोले पास होना चाहिए था पास्ट में, तो हम इसमें शुड हैव हैड का यूज करेंगे। आप ना सारे पेज का स्क्रीनशॉट ले ले, उसके बाद आपको समझ में एक साथ जब आप देखोगे ना तो आपको कंपैरिजन समझ में आने लगेगा कि किस में हम क्या, क्या चीज़ का यूज़ करें कि सही होगा, प्रेजेंट में क्या चीज़ का यूज़ करें, पास्ट में क्या चीज़ का यूज़ करें, आपको समझ में आने लगेगा। प्रेजेंट में हम अगर पास होना चाहिए से बोलेंगे तो उसमें शुड हैव का यूज़ करेंगे, और पास्ट में जब होना चाहिए था बोलेंगे तो उसमें शुड हैव हैड का यूज़ करेंगे। आपके पास किताब होनी चाहिए, सिर्फ चाहिए बोल रहे, देखिए चाहिए प्रेजेंट की बात करें तो हम बोलेंगे you should have books, present में हैव का यूज़ करेंगे। जब पास्ट में बोल रहे आपके पास किताब होनी चाहिए थी तो हम बोलेंगे you should have had books, बस हैड यूज़ कर देना हो गया। तुम्हारे पास पैसे होने चाहिए थे, you should have had money. आपके पास ज्ञान होना चाहिए था, you should have had knowledge. मेरे पास मोबाइल होना चाहिए था, I should have had mobile. तो जब आपके पास पास्ट में कुछ होना चाहिए था तो उसमें हम शुड हैव हैड का यूज़ करेंगे, और प्रेजेंट में कुछ होना चाहिए पास्ट में तो उसमें शुड हैव का यूज़ करेंगे। दोनों का यूज़ हम नाउन के साथ करेंगे। शुड हैव हैड का मतलब होता है करना ही चाहिए था, फोर्स दे रहे, करना ही चाहिए था, आपको वहां जाना ही चाहिए था, तुम्हें यह खाना ही चाहिए था, तुम्हें होमवर्क बनाना ही चाहिए था, ही चाहिए था, फोर्स दे रहे, थोड़ा सेंटेंस पे जोड़ दे रहे हैं, तो वहां पे हम शुड हैव हैड टू का यूज करेंगे। जैसे आपको वहां जाना ही चाहिए था, you should have had to go there. आपको बोलना ही चाहिए था, you should have had to speak. आपको यहाँ आना ही चाहिए था, you should have had to come here. आपको प्रैक्टिस करनी ही चाहिए थी, you should have had to practice. मुझे उसे पढ़ाना ही चाहिए था, देखो वो फेल हो गया, I should have had to teach him, see he failed. तो जब आपको सेंटेंस में जोड़ देनी हो और आपको ऐसे बोलनी हो मुझे वो करना ही चाहिए था, तो उसमें आपको शुड हैव हैड टू का यूज़ करना है, ठीक है। तो इसी के साथ हम लोगों ने कैन, कुड, वुड और शुड के सारे यूजेस जान लिए, बेसिक टू एडवांस सारे यूजेस को जान लिए। अब बारी आती है मे, माइट, मस्ट, इन सारे के यूजेस को भी तो जानना पड़ेगा। तो नेक्स्ट वीडियो में इन सारे may, might, must, used to, need, dare सभी मॉडल्स को मैं बताऊंगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जब may, might, must, used to, need, dare जब ये वाले वीडियोस आए तो आप तक नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो कैसे लगी वीडियो को कमेंट में ज़रूर बताएं और लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग।